दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले नालंदा में आये दीन आपदा के कारण पानी में डूबने से लोगों की मौत हो रही है इसे वीच ख़बर नालंदा जिले के तिलहाडा थाना छित्र से सामने आ रही है जहाँ सौच करने गए व्यक्ति की पैर फिसलने से नदी में डूबने पर मौत हो गई मिर्तक तिलाला थाना छित्र के फर्कु सराय गाउनिवासी स्वर्गिये रामजी दास का 35 बर्सिय पुत्र भोला यादव है गटना के संबन्द में परिजनों ने बताया कि सोमबार की संध्या भोला यादव गाउं के समीप लोकायन नदी के तरफ सौच करने गए थे इसी दोरान पैर फिचनने से लोकायन नदी में डूबने से उनकी मौत हो गई देर तक घर नहीं लोटने के बाद रात में परिजन खोजवीन करना शुरू कर दिये इसी दोरान मंगलवार की सुबह नदी में ही उनका स्षब पानी में छहलाया हुआ मिला गटना की सुजना मिलने के बाद मौके पर तिलाडा थाना की पुलीस पहुँच कर सब को कबजे में लेकर पोश्ट मॉटम के लिए बिहार सरिफ सदर अस्पताल बेज कर पोश्ट मॉटम कराने के बाद सब परिजनों को सौप दिया और आपदा के तोहत दी जाने वाली सहायता रासी के लिए अगरतर कारवाई में जुट गई है दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले